Good morning everyone welcome back to my channel well guys कैसे हैं आप सब लोग? और आज mahad का शक्ल देख लिया। आप ज़रा शक्ल पे बारह बज रहा है mahad की, क्योंकि mahad को आ रही है नींद और देखिए ज़रा, और इस मौसम में तो गाइस होता भी यही है कि बच्चों को नींद आ रही होती है। और अभी देखिए, अभी सेवन थर्टी जो है हुए हैं और अभी टेन मिनट्स हैं mahad के जाने में स्कूल, इसलिए mahad यहाँ बैठा हुआ है। और देखिए नींद में कैसे ऊँग रहे हैं। दिखाना ज़रा मानू कैसे नींद आ रही है, मुँह देखिए आप ज़रा, और एक्टिंग भी देखिए साथ में। ओ सो गई सो गई सो गई बच्ची, अरे सो गई सो गई सो गई सो गई सो गई, ये देखिए आप। तो बस गाइस morning हो गई है और बाहर का भी चलिए चलते हैं बैल्कनी में और देखते हैं कैसा मौसम हो रहा है बाहर का। तो बस गाइस यहाँ देखिए आप, सुबह हो चुकी है और अभी तक यहाँ का देखिए ये सूरज है वो निकला नहीं है, अभी निकल रहा है। और मतलब ठंड का है, थोड़ा हल्का हल्का सा आपको दिख ही रहा होगा, फॉक्स आए, थोड़ा ठंडा सा मौसम ही हो रहा है। और उसी के साथ यहाँ देखिए आप रोड भी इस टाइम बच्चों का टाइमिंग चेंज हो चुका है स्कूल का, इस वजह से भी इस टाइम कम बच्चे दिख रहे हैं, वरना तो बहुत सारे बच्चे दिखते थे। तो बस गाइस अभी वेल mahad स्कूल गया नहीं है, टाइम था तो मैंने यहाँ पर देखी जो पत्ते ख़राब थे, सारे पत्ते जो भी थे तो इन सबको भी मैंने जो है प्लांट में से निकाल दिया है। अभी भी देखिए बहुत सारे बच्चे हैं, ये सब ख़राब हो चुके हैं पत्ते, तो इसका कोई यूज़ नहीं है। तो बस इसी को मैं हटा रही थी ताकि ये जो है अच्छे भी नहीं लग रहे हैं ऐसे ख़राब से पत्ते, पूरा पेड़ ऐसे सूखा हुआ, और जब हम ये निकाल देंगे तो फिर इसमें नए पत्ते आएंगे। तो बस इसलिए इस मैंने इस वाले प्लांट में भी जो बहुत सारे थे वो भी निकाले हैं और इसको भी थोड़ा सही किया है, और पानी भी जो है मैंने दोनों प्लांट्स में डाल दिया है गाइज़। तो चलो मानू नीचे चलते हैं, लेट्स गो।
तो बस मैं अब जो है कर रही हूँ अपने क्लोथ्स को आयरन, क्योंकि अभी तक मैंने शॉवर लिया नहीं है और mahad स्कूल से आ गया था, उसको मैंने लंच भी करा दिया, mahad ने काफ़ी देर टीवी भी वॉच किया और अब मैंने mahad को जो है वो सुला दिया है। और उसी के साथ गाइज़ अभी जो टाइम हो रहा है वो है टू फोर्टी, तीन बजे नहीं है और मैंने अभी तक शॉवर लिया नहीं है क्योंकि मैं अभी और काम निपटा रही थी घर के गाइज़, क्योंकि आपको जैसे पता ही है मेरे घर में जो है वो शादी है और मुझे जाना है अभी रामपुर, तो उसी हिसाब से मुझे अपनी जो कपड़े ले जाने हैं वो सोचती रहती हूँ। और बच्चों के साथ ये भी होता है कि घर का भी काम करना और बाकी बाहर का भी करती हूँ साथ में, और फिर व्लॉगिंग भी करना, तो बहुत देर लग जाती है इन सब चीज़ों में ही।
तो वेल गाइस देखिए शॉवर मैं लेके आ गई हूँ और अभी अभी बहुत बुरा हुआ मेरे साथ। मैं जो थी वो अब खाना मैंने खाया नहीं था, अब जस्ट खाना खाने जा ही रही थी कि माइक्रोवेव से अपनी प्लेट निकाल रही थी खाने के लिए, और वो थोड़ी सी जो दाल राइस थी वो मेरे ऊपर गिर गए और उससे बहुत ज़्यादा जो है वो पेन हो रहा है। बट, uh, ये है तो मैंने अभी थोड़ा सा ऑइंटमेंट जो है वो भी लगाया है। और इसी के साथ क्या हो गया है, साढ़े तीन हो गए हैं, घर के कामों में पता ही नहीं चलता है। और अभी पहले मैं खाना खाऊंगी, थोड़ी देर बैठूंगी। और ये देखिए सब यहाँ पर गिरा था तो सब ये गंदा भी हो गया, ये सब चीज़ें मैं बाहर करूँगी। और
और बाकी देखिए घर वर जो है वो एकदम सब चीज़ें काम कर चुकी हूँ, क्लीन सारे वॉशरूम्स एकदम क्लीन हो चुके हैं। और यहाँ पर जो है mahad है, जो एज़ यूजुअल मैंने आपको बताया ही था, mahad जो है यहाँ पर थक गया था तो स्कूल से आने के बाद खाना वाना खिला के mahad को मैंने सुला दिया है। तो बस गाइस चलिए चलते हैं और अपना जो है लंच कर लेती हूँ और फिर मैं आपके साथ व्लॉग जो है थोड़ी देर बाद कंटिन्यू करती हूँ। तो गाइस वेल अभी हो रहा है और ऑलमोस्ट देखिए सिक्स थर्टी होने वाले हैं और मैं जो है यहाँ पर गाइस बनाएगी और बहुत टाइम बाद बना रही हूँ मैगी और इस बार मैंने बहुत ज़्यादा बनाई है क्योंकि mahad की और मेरी हम दोनों के लिए हैं ये। बिल्कुल रेडी हो गई है, बस इसको निकालते हैं। गाइस mahad को भी मैंने काफ़ी देर पहले उठा दिया था, भी करा दिया स्कूल का, पढ़ा भी दिया और यहाँ पर अब mahad जो है वो बैठे हुए जनाब देख रहे हैं टीवी। और देखिए इसी वजह से मैंने कारपेट यहाँ डाली है क्योंकि ये जो है बार बार खड़ा होते रहते हैं फ्लोर पे और ठंड ना चढ़े इसलिए। और अभी आजकल का ये है कि क्या कहते हैं यही मंथ है जिस मंथ में जो है भाई की शादी है और उसके हिसाब से बहुत सारी प्रिपरेशन है, दिमाग में बहुत कुछ चलता भी रहता है। और वेल जैसे जिस जो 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 मैं करूँगी वो तो आप लोग मेरा व्लॉग देखते ही हैं। और गाइस जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है गाइस जाइए और सब्सक्राइब करिए, तभी तो आप लोग को नोटिफिकेशन मिलेगी मेरी जब मेरे व्लॉग्स आया करेंगे तो। तो इसी के साथ गाइस पहले मैं खा लेती हूँ मैगी और फिर मैं आप लोगों से मिलती हूँ।
तो बस गाइस फाई आ गए हैं घर पे और मैं यहाँ बना रही थी चाय और आज थोड़ा लेट हो गया है, फाई को एट थर्टी हो गए हैं ऑलमोस्ट। और यहाँ देखिए मैंने प्लेट जो है वो लगा ही ली है हमारी ट्रे, तो चलिए निकालते हैं चाय को अपनी। और देखिए अच्छे से चाय जो है वो मेरी खौल गई है। तो बस चलिए चलते हैं और चाय जो है वो एंजॉय करते हैं। और हाँ ये देखिएगा इस साढ़े आठ से भी निकल चुके हैं, तो अभी घुसे हैं फाई जस्ट घर पे और काफ़ी थके हुए भी हैं। तो चलिए चलते हैं इस रूम में और चाय करते हैं सर्व। फाई गाइस कल mahad को जो है स्पीच बोलनी है अपने फेवरेट cartoon के लिए और mahad बना है वो फुल और एग्जैक्ट सेम हमने कुछ बाहर से नहीं खरीदा है, घर में ही हमें सेम क्लोथ्स जो वो फुल पहनते हैं वही कॉम्बिनेशन के कपड़े जो है हमें मिल गए हैं। और बाकी आपको अंदर का मैं दिखा देती हूँ क्या हो रहा है। और यहाँ देखिए फाई ने कितना अच्छे से बनाया है वो फुल को, दिखाइए मधु, ये देखिए गाइस, तो हमने ये एक प्रिंट आउट निकाल के उसके ऊपर कलर कर दिया और ये mahad के नेक के हिसाब से जो है ये फिक्स कर दिया है। तो और ये देखिए सेम जो वो फुल क्लोथ्स पहनता है वही क्लोथ्स जो है हमें जो है मिल भी गए हैं, मानो लीव it. तो ये देखिए गाइस ये हो गया mahad का कल का जुगाड़ और ये जो इसके पीछे का कवर है ये भी हमने जुगाड़ से ही जो है कर दिया है काम फ़िलहाल। तो बस ये देखिए ये मैंने रख दिया है यहाँ पे और एग्जैक्ट सेम देखिए कॉम्बिनेशन जो है गाइस वो मैच हो गया है घर में ही, कुछ लाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ी। और बस ये जो है मैंने
स्ट्रिप जो है यहाँ से जो है वो फिक्स कर दी कि ये महात के नेक में डल जाएगी। तो बस गाइस घर में कुछ ना कुछ अगर हम लोग देखें ना तो सब चीज़ें घर में ही अवेलेबल होती हैं, हमें मार्केट से कुछ भी लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। बस थोड़ा दिमाग लगाना पड़ता है कि हाँ कैसे है। और बस इसी के साथ गाइस देखिए अभी जो है वो ग्यारह बज रहे हैं और बस चलिए चलते हैं अंदर और थोड़ा लेट जाते हैं क्योंकि काफ़ी थकान हो गई है हमें भी। और इसी के तो इसी के साथ गाइस आज के व्लॉग को करते हैं एंड मिलते हैं हम आपसे कल के व्लॉग में। जब तक इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें और हम लोग आपसे मिलते हैं कल। बाय बाय, अल्लाह हाफिज़, अपना बहुत सारा ख्याल रखें।